इमाम साफ जुके तो आप भी जुक गए लेकिन उसकी याद नहीं अल्ला की तो फिर वो नमाज भी नहीं है कपड़े थे आपके पास में पेने ही नहीं एसी रखे वे थे वाड रोप के अंदर आलमारी के अंदर अब वो देना लाजमी आपको देना पढ़ेंगे लेकिन नेकीं नहीं हो ते कि वेस्टेस थे आपको इस्तीमाली नहीं एकर रहे थे मौबत थी कि तो नहीं इसलिए हुझाँ हैुझाँ हुआ है की लोक नमाज पढ़ रहे हैं लेकिन यतीम का हाक नहीं दे रहे है यह शिooooo है कर्यों लेकिन भक्य करने एक उरु है कि भी सुनода नहीं कर रहे तो यह फिर इंके आजाने लिए जो आजाने हैं नेकी क्या है? नेकी क्या है? किसे कहते हैं? तो आम मखुम्द हमें मालू है कि नेकी अच्छा काम, नेक काम तो ये नेक काम तो वो भी करते हैं जो अल्ला को नहीं मानते, इश्वर को नहीं मानते, खुदा को नहीं मानते और जो बगेर इमान वाले हैं गेर इमान वाले वो भी करते हैं ये काम अच्छे काम और उकेते हैं बल्कि अच्छे काम करने चाहिए इनसानों के लिए बल्कि यह है कि हमसे ज्यादा करते हैं हम इतना नहीं कर पाते हैं जितने गेर इमान वाले लोग और जो अगर नहीं भी मानते किसी को विश्वर कोई नहीं माने अल्ला कोई नहीं माने वो भी करते हैं और हमसे कहीं ज्यादा करते हैं तो नेकी किया सिर्फ ये है कि हम अल्ला को मानना और ये इमान हो जाता है ये रसूल को मानना, उसके किताबों को मानना, उसके फरिष्टों को मानना तो ये नेकी हो जाता है तो कुरान में अल्ला ने इसके तालुग से फर्माया सूर बकरा सूर नंबर 2 आयत नंबर 277 में कि नेकी सिर्फ यही नहीं है कि तुम अपने मूँ मशिर्फ और मगरिब के दिरफ कर लो अफिने की बताई ल्ला ने कि यह नहीं है नहीं कि सिर्फ तुम अपना चेरा रुख नमास पड़ो और भूद और फिर यह नहीं बलके असल नेकी तो यह है कि कोई शक्स ल्ला पर इमान लाए योम आखिर पर इमान लाए परिश्टों पर उसकी किताब पर उन नबीों पर इमान लाए तो नेकी तो यह है के और ल्हास की महबत में अपना माल करामबदारों पर, मसाकीन पर, यतीमों पर, मसाफिरों पर, मांगने वालों पर सवाल करने वाले, वो गर्दन छोड़ाने में खर्च करें, ये ने की है फिर यहां जो ऊपर फिर्माया जो उपर फिर आना आना जो A Tou वो पूरा करने वाले हो तो यहां जो आना आना आ व्यां लेकिन पहले नैकि वो फिर फरमाएं कि वा साब एरीना फिल बासाई वा ज़र्राई वहिनल बस वहलाइक लजीना सद्दकूल वहलाइक हमल मुशत्गून और सक्ती और तंदक्स्ती में यानि जब उस पर तंदक्स्ती आ जाए और मुसीबत में यानि बिमारीयों के अंदर या कोई मुसिबत उस पर आ जा, घिर जाय उसके अंदर और जंग के वक्त सबर करने वाले हैं यही लोग सच्चे हों यही लोग परेजगार है तो यह सच्चे हों परेजगार लोग है तो अल्ला ने एक तो बाना ये है कि इदर रुक कर लेना सिर्फ कि मगरिबों मस्चीम की तरफ रुक कर लेना ये नहीं की नहीं सिर्फ इसको नहीं की नहीं कहा लिए और हला कि Allah ने कुरान में दूसरी ज़िए के कहा भी है इसके तालुक से सूरे बकरा के आयत नमर 150 में फरमाया Allah ने कि अगर तुम जहां के कहीं से भी निकलो यानि सफर पर वो रास्टे परो जब तुम निकलो तुम अपना रुक मस्चीद हरम की तरफ कर लिया करो और तुम जहां कहीं भी हो अपनी तवज्ज़ उस तरफ किया करो ताकि लोगों की तुम पर कोई हुजज़ बाकी न रहे ताकि तुम अपनी नेमत पूरी कर दो तुम्हारे उपपर और ताकि तुम फला का रास्ता तुम पा जाओ तो यहाँ पर अल्हा ने यहाँ बताया और फिर एक और जगे इसी के तालुक से फरमाया सूर बकराई की आयत नमर 115 में फरमाया कि जिस तरफ भी मुख करो सब तरफ अल्हा का रुख है हर तरफ अल्हा का रुख है जिस तरफ भी तुम रुख करो तो सिर्फ यह नहीं है कि सिर्फ अब यह हम यह तो सभी कहते हैं और हर किसी से कहे तो ये एक सिर्फ हमारा इसलाम के अंदर ही है जिसके अंदर हमको एक दिशा दी गई कि तुमको इधर मू करना है और इधर तवज्जो करके तुमको नमास पढ़ना है बाकी किसी के अंदर पहले हुआ करता था, मंदिरों के अंदर एक रुख हुआ करता था, वो भी पूरा पस्ची में रखा करते थे, लेकिन अब कोई ध्यान नहीं देता, अब मंदिर जो है, वो चारों तरफ मुवाले बनते हैं, चर्च के अंदर कोई सुरू से मसला ही नहीं कि तुम जो है, नहीं कहीं भी रहू, लेकिन तवज्जों तुम्हारी उस तरफ होनी चाहिए, यानि अल्ला के तरफ होनी चाहिए, असल तो है, जो बताया उसकी तरफ होनी चाहिए, वो अपनी जगए है कि नमाज हम पढ़ेंगे तो उदर रुख करेंगे, लेकिन ये तो तुम्हारा दीन चला और वह दीन के तुम टैने करने लिदीन वह देन सब्सक्राइबर कृश्भी आफ दाने अधर वाय खेंगरा को पर आफ तो नीजाम में को, के लिए यह नहीं सब्सक्राइबर, क्यों में मजल इनकी नीक जोने बर्दरीन के थे लिए अरग दिननल प तो मरकज की बड़ी एहमियत अल्ला ने बतलाई हमको कुरान के अंदर कही जगर पर बतलाई है पूरे सुरह बकरा के अंदर हम पढ़ेंगे तो 145 से लेकर तक्रिबन 7-8 आयत में पूरा यही मरकज के बारे हम बताए कि किबला क्या है तक्वले के तायुप से फर्माई कि तूमारा सब कुछ इदर होना चाहिए यहां से जो जीज जो किया गया और यही से इसलाम जो है बुलंद हो और यही पर ऍसलाम गएगा है इसलाम पैमत को तो उसके ताल्ग से Allah ने फरमाया भी कुरान सुरह माईदा के आद नमबर तीन के अंदर कि हमने इसलाम को पसंद पर लिए यही है तुमारा मरकज भी और यही पर और वही पर लाने आखरी आयत इसके ताल्ग से उल्मा केतें कि आखरी आयत कुरान की तो आला कि रसुल्ह सलम्हां के हज्जत-ल-विदा के मुखे बार ये नाजिल हुई तो वही पर उसी मरकज पर ही ये आयत नाजिल हुई हुआ लगा लानने कि दिया कि हमने पसंद कर लिया इसको अब तुम्हारा रूह किदर ही होना चाहिए तो वह है अब यहां प पढ़े कलमा बस यह वोई नेकी है इसके लावा नेकी हम समझते हैं कि हम यह नेकी है यह तो अब यह तफसिल उसके आगई फिर अल्ण ने किया कि तुम जिसको नेकी समझ रहे कुछ सिब इमाल लाना नेकी है ये इतनी चीजों पर, परिष्टों पर, रसूलों पर, किताबों पर तो फिर अल्ला ने या बताया कि देखो ये नेकी क्या है तफसिल पूरी बता दे कि देखो असल नेकी क्या है इसे मूँ कर लेना नेकी नहीं है फिर बताया कि नेकी है तो अब ये जो तीजे बता ही सारी कि ये इदिन सब का ख्याल रखना है तुमको इसके लिए निजाम कायम करना है तुमको यतीमों के लिए, मिश्किनों के लिए, गरीबों के लिए मुसाफिरों के लिए ये सब के लिए तुमको काम करना निजाम कायम करना है तो फिर ये नेकी होगी तो हम सिर्फ खाली जुबाइनी कलमा केदे हैं तो फिर तो कोई भी के सकता है हम तो गिर मुस्लिम से भी कहें कि इत्ता केदो काफी है जिसे हिसाई केते हैं कि भाई इसा अले सलाम को बसे माल लो कि यह हम दुनिया के सारे गुनागार और इंसान गुनागार है और ये गुनाओं के बदले में अकेले उस पर चल गए तुमने माल लिया कि हाँ ये इसलिए सूली पर चड़ा दिया गया तो तुमारी निजात इत्ता माल लो तो क्या हमारे दीन में भी इस ही कि सिब जुबानी के दे तो फिर तो किसी भी सारे ये मुस्लिंगों पढ़ा सकते हैं भई देखो तुमारे निजात के लिए तुम ये करतो रहे हो करते रहो लेकि खाली ये कलमा पढ़ लो कामया हो जाओगे चलो तो बड़े आसान बात हो जाएगी फिर तो हिसा नहीं है दीन के अंदर नेकी बतलाया कि नेकी है क्या ये सब चीच करना तो फिर नेकी है सिब नमास पढ़ लेना और इमान रख लेना और कलमा पढ़ लेना नेकी नह इतना है क्या कला आना है पांच आमने पकड लिए। गरीबों यतीमों मिस्किनों मैं इसके अंदर ही लग जाता हूं। नेकी पूरे मुकम्मल लिजाम को दीन कहा जाता हूं। पूरा दीन होता है। तो यह सब करेंगे तब मुसल्मान होंगे। फिर मुसल्मान कोई भी कर लेगा। इमान लाओ, कलमा पढ़ लो, बहुत है काफी है और यह से एकसर हमारे अंदर सब यही है कि वह इमान लिया है, कि हमान है पूरा रसुलों पर, किताबों पर आखिरत के दिन पर तकदीर पर भी है जो कुछ कुरान में नाजिल हो, सब पर इमान है और नमाज भी बढ़ते हैं पाच्च वक्त की रोजे भी रख लेते हैं जकात को हमारे बंती दे भी देते हैं, हज भी कर लेते हैं तो यह हमारा हो गया मुकमल फिर तो फिर उसी के लिए शायर ने कहा कि आसान नहीं, आसान समझते हैं मुसल्मा होना कि सिर्फ यही नहीं है, कि आपने अपनी यह तो इसाब देना है तो इसके लिए करना है आपको तो असल जो क्या है, तो नेकी क्या है, कि सिर्फ नेकी नमाज नहीं है यह नेकीयों के अंदर से एक एहम नेकी है एक फरीजा है सबसे बड़ा, तो यह नेकी है लेकिन ये मकसद, क्या यही मकसद है सिर्फ नमाज पढ़ लेना, तो ये मकसद नहीं है, मकसद जो है इस नमाज से जो हसिल करना है, नमाज पढ़ने के साथ हमें, वो असल मकसद है हमारा, उसको नेकी कहा जाएगा, तो कि अगर सिव यही होता तो अल्ला ने जैसे कुरान में फर्माई सूरे ता सो नंबर भीस आएट नंबर छौदा में फर्माई के मुसा लिख सलम के मेरे जिक्र के लिए नमाज को टायम करो अब ये है कि उसकी याद है उस नमाज के अंदर तो फिर वो नमाज है नहीं तो फिर नमाज ही नहीं आप आकर कड़े होगे एक्सेसाइज कर रहे हैं आप उसके अंदर उपनीचे जुक रहे हैं जैसे इमाम साथ जुके तो आप भी जुक गए लेकिन उसकी याद नहीं है अल्ला की तो फिर वो नमाज भी नहीं है कि अल्ला ने इसकी बताया कि जिक्र के लिए नमाज को कायम पर तो असल मकसद है अल्ला की याद नमाज के अंदर तो फिर हम देखें कि हम सिर्फ इस पर लगे हैं वह यह हो कि पोरे लगे रहे और उसके अंदर नहीं हो कि तुम्हारे लगी याद है के नहीं उसका तसबूर कि इसलिए आ गए कि तुम NK लग गया सोओ strony प्रेड जो जाते हैं जैसे सब गंटी बजी प्रेट सब तयार हो कि मुझे इसी दिए बेढ़े जाते हैं कि नहीं अब जो है दूसरा टीचर आने वाला और यह बड़ा डेंजर है इंगलीश का मैथेमेटिक्स का तो हम इसलिए दो नहीं कि पस अजान होई प्रेट का टाइम आया और हम अटेंड हो गए काम तो वो टीचर ने क्या समझाया वो समझेंगे एक्जाम आएगा उसको देंगे पास होगे तो पास होगे सिब वो अटेंड कर लेना उस पिरेट को वो टीचर से डर जाना तो क्या पास हो जाएगा नहीं होगा क्योंकि वो टीचर जो समझाएगा उसको समझेगा उसके जाकर खड़े हो उसकी याद के अंदर उसको कि इनने क्या चीज़ हमको फर्माई क्या क्या हमको यह करना कर नमाज को बताया मकसद के नमाज का मकसद क्या है कि यह तुमारे लिए फेश और बुराई को रोग देगी तो अगर हम खड़े हुए और फिर उसके बाद नमाज के बाहर निकले और वही हमारी बाहर बापिस वही फेश और बुराई ही चल रही है बाहर निकलती से उसकी बुराई कर रहे है इस दो लोग के अरे वो नहीं दिखा आज लंगणा वो नमाज में आया नहीं दिखा लिए अब यह आपने के दिया उसके सामने के ते बुरा लगता है तो यह आपने बुर्ट यह चीज़े आपके अंदर से नहीं निकली तो फिर नमाज का मकसद आपने नहीं पाए क्योंकि एक मकसद के लिए नमाज है ताकि तुम्हारे अंदर बुराईया उससे निकल जाए तो उसके लिए यह है तो सिप एक्षन पर हम करें तो पहले तो यह होना चाहिए कि नमाज की रूह तक पहुचे के नहीं यह सब चीज़े उसके जो एक्षन से हैं लेकिन यह बात की चीज़े तो यह है और दूसरी चीज़ कि हम फिर उसी पर लग जाएं इनी चीज़ों के उपर के नहीं यह सही होना चीज़े दिग्या जब जाहरी तोर से दिख रहा सुनत इस ऐसा लिबास पहिन लिया सुनत ऐसी ऐसी शकल रख लिये सुनत उनके पास में हमारे साथ से जुब्य खुब्य और पूरे साफ लिबास है, चेहरा, उनका मुरा बिल्कुल सुनत सब है, लेकिन अगर अंदर तक्वा नहीं है, अकीदा नहीं है, तो फिर वो बेकार है, तासल वो है कि हम उसके लिए, तो कोई भी काम अगर हम करते हैं, तो न पूछे बच्चे से क्यों बढ़ रहा है, चोटा बच्चा उससे पूछेंगे, मारेंगे अबबा, मार पूटके भेज़ देते हो, तो घर्द हुमाल कर रहा था, इसको भेज़ दिया, तो अब वो जब थोड़ा सा जहन उसका अच्छे हो जाता है, उसके बाद में जब सम काम से उसको नतीजा मिलना चाहिए, रिजल्ट मिलना चाहिए, तो काम करेगा नहीं तो नहीं करेगा, तो कुरान हदीस में जो कोई भी काम हमको बताएगे तो रिजल्ट के लिए बताएगे, नतीजे के लिए बताएगे, इसको पढ़ने के लिए नहीं बताएगे, पढ़ यह हैं कि इस नमाज से हासिल क्या करना है वो चीछ में हमारी तवज़वनी चाहिए तो तुम उसका रुख करो तो यह खुद एक मकसद नहीं है लेकिन यह मकसद का जरिया है कि इससे तुम असल मकसद की तरफ आ जाओ तो रोजा भी एक मकसद रोजा आने वाला है रमजान श फिर वो शुरू हो जाता है हमारा रमजान इसी बहस बाज़े में निकल जाएगा असल जो तक्वार हमको दिया गया था कि तुमको रोजे से हांसिल क्या करना है भूके रह रहे हो तो तो तुमको मिस्कीन की तरफ एक गरीब की तरफ तुमको अमाले होनी चाहिए कि तुम उसके पर एक वकफा हमने रखा है हला कि तुम्हारा फिरिश पूरा शाम को भरा पड़ा है तुमको पूरा खाना है लेकिन उसकी सोचों जिसके पास में भूका है और घर पर खाने को बुछ नहीं है कोई इंतियाम नहीं कल का ना शाम का तो यह तरफ तुमारे होनी इससे ज्यादा नहीं इससे ज्यादा किसी ने खा लिया तो रोजा हराम इससे पेले किसी ने कर दिया तो फला यह हो गया तो यह सारी इफ्तार में यह नहीं किया तो यह चीजे कम उसमें लगे हमने तो यह इसलाम हर जमाने और दोर के लिए आया है यह सा नहीं कि अब यह पास तो हम तो गड़ी से सेट कर लिया हमने नमाज इसको रोजे को कितनी वज़े से सेरी खातम होती है और इतनी वज़े से तो हम काटकस लेके बेढ़ जाते हैं बलकि अच्कल तो वो बिलकुल आता हम सेकर्ड भी चलता तो बस मस्जीद में लगा हुआ सेकर्ड टिक टिक ट कर देंते है इसको रोजें के टालूक से कि जब सफेद काले के अंदर से सफेद आगा झाहिर हो जाएं दो इसको कोई नहीं कर सकता है कि ये önemli हमत प्र सब सब शुरू होता है सूरज निकलने से जहा है कि 1,5 घंटे पहले होता है एक गंटा 20 मिलिट कोई उत कर रहू आप एक गंटा 20 मिलिट उतकी एक गंडाज लगा है। राजल उससे थोड़ा सा उजाला हुगा। तो घड़ीनीदी तब भीयोग करते हैं के लिए इसलाम! तो उसके लिए इसी पावंद्या नहीं है तो इस पर हम वो ना करें तो इसके अंदर बहुत मारजीन है बहुत मारजीन इसमें दिया गया है तो ये गेर जरूरी बारी की में उलजे और रोजे से फिर फिर तक्वा हासिल ना कर पाएं नमास से हम बुराई को खत्म ना कर पाएं तो फिर वो किसी काम की नहीं कि मकसद हम हासिल नहीं कर रहें उससे मकसद क्या होना चाहिए तो याद उसकी कायम नहीं हो रही है फिर रोजे के लिए भी और नमास के लिए भी तो एक्शन मकसद नहीं होना चाहिए नुसका नुसका सही है, हमकोस्तक को अलला पते हैं, ये हनदर बुराई निकल जाएगा, अगर हम नमास पढ़ रहे हो, हमारे अंदर पते हैं तो पिर का करना चाहिए है, एक डॉक्तर के बाद के पास हम जाते हैं, अगर वहां से इलाज हमारा सही नहीं हो रहा, तो क्या तो सम्मौरा, दौभाईस सी पंदरा दिन हो गए... क्या करेंगे kys तो-धोक्टर बदल लेगे तो अभ हम यह यह नुस्खा तों हो로 हल्दध ने हैं कि नमाज पड़ो कि और तुम्हारा जो है यह यह वदल जाएगा विअलेसे तुम्हारे अंदर से निकल जाएगी तब वो हमारे अंदर से वो चीज़ी निकलेगी, जो हम पाना चाहते हैं, तो यह है, तो इसका रिजल्ट होना चाहिए, तो कोई भी काम दुनिया में हम करते हैं, तो रिजल्ट के लिए करते हैं, नतीजे के लिए करते हैं, बगिर नतीजे के लिए करते हैं, बगिर नतीजे इसके बाद में फिर नमाज रोजा हो तो रोजा नमाज तो गेर मुस्लिम से भी कही गेर मुस्लिम मेरे दोस्ते हैं वो रख लेते हैं कही रख लेते हैं रखते हैं रोजे लेकिन उनका रोजा क्या फाइदेगा है बगेर इमान के वो सिफाका है रख लिया उसने किसी को बोलते है तो वो शोक शोक में रख भी लेता है एक दिन रख लेता है दूसरे दिन के अभी नहीं बढ़ा आएगा तब बता देना रख लोगा दूसरे दिन नहीं रह सकता हो क्यों कि इमान की बात है इसके अंदर इमान है तो वो पूरा महीने दबर रखेगा, लेकिन उनका वो नहीं है, तो इसे कई गेर मुस्लिम बिल जाएंगे, जो रखते हैं, लेकिन वो क्या आता है, कि मकसद हासिल उनके पास इमान नहीं होता, इसलिए वो उस चीज को कंटियू नहीं कर सकते, और इसे पूरे घर में जलगे है, पूरे घर के चारह जल गे रबॉस के अंदर, वो रोजे रखते है, फूरे महीने के, वह पास आते भी थे, वो केते ते पूरे महीने के रखता हूंँ, मौलाना गोरा है, मैंने वो आजिता पहले मींDonat, पहले बिल जाता है, फिर मैं रहता हूँ, और मुलान नहीं आके वो कही सालों से रखते हो। लेकिन पिर जब उन्हें ने बताया मुझे कि मैं के सालों से रखता हुआ हूँ 하면, पूरे महीने के रखता हूँ मरोखु तो फिर मैंने उन्हें को दावद भी दी, उनको समझाए भी कि देखो रोजा रखतो रहे हो लेकिन काई के लिए रख रहे हो किस वज़े से रख रहे हो पूरा मैंने उनको समझाए अब उनको समझा दिया था उसके बाद में फिर एक ही मुलाका तो उसके बाद होई हो सकता है कि उनने तो यादो पर तबज़ентов दियो कि हमारा काम के देना हो सकता है अलाने उनको फेरा हूँ उस नेखी के वज़े से तो यो तो पुछ लेते हैं लेकिन उन्हें पर ने इमान नहीं तो फिर वो फाका हो जाता है तो अल्ला पर इमान जिस मकसद के लिए भेजा उसके कानून के तहट चलना ये इमान इस इपनी के अल्ला पर इमान रख लिया और ये काफि हो जाएगा उस मकसद को हमको रखना तो फिर Allah ने कहा कि फिर तुम्हारे लिए जन्नत है और तुम्हारे लिए फला और कामियाबी तब कामियाबी है तो सिर्फ कल्मा पढ़ लेना काफी नहीं है उसकी बताई हुई चीजों पर भी इमान रखेना है वो भी क्या है यह जो जन्नत बताई यह पूरा इमान है कि है जन्नत और हमको मिलेगी उसमें फला फला नेमत है उसमें और नी करा उसके मताबिक उसमें जो हमको हिकामात दी उसके तरह मताबिक हमने जिन्दगी नहीं बिताई तो जहन्नम है यह इमान है कि उसमें चले जाएं जर्रा जर्रा बार भी होगी जो तो ये सब चीज़े वो देख लेगा तो जुल्म नहीं होगा और उसका वादा सच्चा है और अपने वादे से वो फिरता नहीं है तो और उसके बाद फिर एमान लाना फिर अल्ला ने आपर कहा कि फिर एमान क्या है नेकी कायत अल्लान का अल्ला पर एमान लाओ और फिर कहा एक मिलाओ यो मिल आखिरा आखिरत पर एमान लाओ तो आखिरत पर एमान तो असल जितनी भी जो तफसील अल्ला पर एमान लाने के बाद है ये तो हमको और तफसील से अल्ला ने बता दिया लेकिन ये सारी चीज़े अल्ला पर इमान लाने के अंदर ही है असल इसके अंदर अल्ला ही है कि अल्ला पर इमान आ गया तो उसके बाद में सारी चीज़ों पर तुमको यह है कि सब उसकी फिर इसकी डिटेल है अल्ला पर इमान लाने की डिटेल है अब क्यों कि आखिरत एक दिन ये दुनिया खतम होगी और आखिरत के अधर रिसाब लेगा तो ये उसी के अंदर की डेटेल है सारी की सारी तो उसके अंदर जिसने जो किया वो उसको देगा जो अल्ला ने कुरान में फर्माए सुरह आले अमरान के आयत नमर पच्चीस में कि जिसने जो कमाया उसे वो मिलेगा जो जैसा करेगा उसको भरना पड़ेगा और दूसरे का अमल उसे कोई फाइदा नहीं देगा ना किसी दूसरे ने कोई अमल किया तो उसको तुमको कोई नेकी नहीं मिलने वाली तुमने किया तुमारा उसने किया उसका वहाँ पर इसा नहीं होगा कि इस नहीं किया और उसको मिल जाए तो कोई किसी का बोज उठाने वाला नहीं वह किसी को किसी का भूज नहीं उठाएंगा तो फर्माया था, यहां तक कि अपनी लाडले बैठी हजरत-फातिमा ना, उनके तालूक से फर्मायता है कि मेरी बेटी, में तुमारे किसी काम नहीं होगा तो तुम अपना खुद देखो याँ पर वो सभी, बल्कि उनी से क्या पुरे खांदान से खिताब करके फर्माय है कि देखो एई फूपी, एई मेरी खाला मैं किसी के काम नहीं आऊंगा तो जो जान ला है न तो अभी जान लो मुझसे सीख लो, महां पर काम नहीं दे पाऊँगा तो जब वो उनकी जो है लगते जिगर उनकी बेटी है उनके लिए किया दिया अल्ला के रसुला सलमें जो यह अइए यह फरीषत्त लाते हैं मेरे और यह फरीषत्त इसको मेह फूसbasत अंदर ऊमिक्स नहीं हो सकता न फरबायानी नहीं के जो में देता हूं वैसा वो लेकर आ जाते है तो यह फरीषत्तौ पर इमान है जानिस फट्स्रस्त कने आता हम कताब किताबों पर इमान यहां किताबों नहीं कहा गया यहां किताब पर इमान इस आयत के अंदर का तालू के दूसरी जगे जहां पर आये तो किताबों पर इमान यह पिछली भी साथ में थी लेकिन यहां सिर्फ जमा में नहीं लिया अल्ला ने सिर्फ कहा किताब पर इमान सिर्फ कि बात हो इसकी ओर इसलिए खाली एक singular किताब के बारे में एक्टा गया है अब यह एक वजहात और बहुए कर दू कल भी मैंसे किसे ने सवाल किया था हाला कि किसी को नामजद लेना किसी के नाम लेकर कोई बात कहना तो मिज़ाज में निये कि मैं किसी के नाम लेकर कोई बात कहता हूं लेकिन चुकि कभी-कभी ऐसी चीज हो जाती है कि जिसकी वज़े से लोग फितनों में पढ़ने का डर होता है तो उसको नामजद भी लिया चाहिए लेके बताना चाहिए तो इसके अंदर उन्दख सब्छाना है कि अ विएक अलगी फितना है और या तो यह है कि वो किसी साजिस के तहसं भेजा गया है, तो उसका यह कहना है, वह यह कहता है है, वह यह यह कहता है, किताब के बात कर रहे हैं, गोने की कृता है। तोरात मतलब कानून होता है इंजील मतलब होता है खुशकबरी तो बोले कि यह वही है आप इसको अलग समझ रहे हैं कि तोरात अलग है और इंजील अलग है मतलब खुशकबरी कानून कौन सी इस किताब के अंदर है खुशकबरी कहा है इस किताब के अंदर तो इसी के बात के जारे हैं कोई किताब नहीं थी, शुरू से यही किताब एक ही किताब, तो उस किताब को भी खत्म करने की वो उसमें, लेकिन यह है कि कुरान के अंदर यह वर्ड अलग से आए हैं, अल्ला ने तुरात का भी लफज का इस्तिमाल किया कही जगे पर, इंजिल तो अर्वी में आजिल हुआ, तो यह अर्वी है, हाला कि क्योंकि होता ऐसा है कि जहां पर अर्वी में है, लेकि जहां जहां पर जगे की और किसी की नाम की बात आएगी, तो उसको ट्रांसलेट थोड़ी किया जाएगा, उसके नाम से ही पेचाना जाएगा, उसको थोड़ कि दरत इसित्युब को जहां पर यह लफ अच्छ सिंद्क हा दिया और इसक इसका .TORANA opened ऐसके पेरायों के लफ़कर दिया, इसके लेके लिखनार में। उससे बता के लिखना हैं कि आपका भार। तो ट्रांसलेशन करने जाते हैं ना तो वो घाजमी के नाम का भी ट्रांसलेशन कर देते हैं जैसे हमारे साइंटियोस्टों के सारे नाम उन्होंने नाम भी ट्रांसलेशन कर दिया हूं किताबों के नाम भी उन्होंने ट्रांसलेशन कर दिया तो ट्रांसलेशन नहीं तो अल्ला नहीं भी नहीं किया तो जिसे मिसाल के दोर पर हम समझें कि एक का नाम अब्दुल्ला है अब अब्दुल्ला के बारे में कोई चीज में बता रहा हूँ क्यों Allah Abdullah मतलँ भी था Allah का बंदा तो Allah का बंदा नियसा किया तो भूखेंगा नहीं कौन एक नहीं किछा थे था कि Abdullah नियसा किया तो अछे तैसा अछए व该ची बीडान की बात हरी लेकिन नहीं नाम का भी जैसे कंवा में नाउन कर सबस्क और चुराज सबस्क्राइब नर्ण करने हैं के अमारे obs. प। ती delegato किताबों की हमेत को भी खतम करने का है, वे प्लख करणा है। दज्जाल और कई चीजों का इंकार है और अल्ला के रसुल s.a.v. की असल सक्षियत खत्म करने के लिए वो अल्ला के रसुल s.a.v. की सक्षियत इसलिए बागी रख रहा है कि जो को अल्ला के पास में और को जराई ये ना था वही बेजने का कि इंसान पर भीजी जाएगी तो सिर्फ वो जराय मेडिया में इसके लावा कुछ भी नहीं तो उनकी सक्सियत को खतम करने के लिए उफितना जहां तक मैं समझता उठाया गया है तो ये जरूरी था ताकि ये बात आएगी तो मैंने उसके तालुब से थोड़ी और बात भी रखी है कि कुरान में इसकी दलील दी कुरान के अंदरी दलील मुझूद है सूरे बकरा सूर नमबर दो आयत नमबर 215 में लाने फ़रे कि कुरान बिल्लह मलाइकत ही वा कुतूब ही वा रसूल ही कुतूब ही यानि कि जमा किताबों पर इमान की बात हो रही है और कहा गया कि रसूल भी इमान लाए जो उन पर नाजिल किया गया और इमान वाले भी इमान लाए मुमिन भी इमान लाए किस पर इमान लाए कि अल्ला पर फरिष्टों पर और उसकी किताबों पर कुतु भी जमा है तो फिर एक ही थी तो फिर ये अल्ला नहीं या ये क्यों कहा तो ये बहुत सारे चीज़े जो इसमें आपस में टक्रावजी करती है तो अब हमारी बात पर वापस लोटाएं कि ये जो बात हैं में कि जो करना है वो कुरान के हिसाब से हमको करना है जो बताया है कि नेकी क्या है तो हमको उसके हिसाब से करना है और अल्ला जो है इसको बार बार जो चीज़े उसमें होती है जैसे कुरान में एक जिए कि अल्ला ने फर्मा शुरु बकरा की आयत नमर 106 के अंदर कि जिस चीज को हम मनसूप कर देते हैं या जिस चीज को हम भुला देते हैं या लोग भी भुला देते हैं तो हम फिर क्या करते हैं कि उसको फिर वापिस लेकर आते हैं तो ये हुआ करता था पहले के दोर के अंदर के जब Allah किसी जगे पर नबी को भेजता था एक जगे पर तो उस वक्त जराय मुझूद नहीं थे कि वो नबी दूसरी जगे पर उस बात को पहुचा सके तो वो उसी जगे के लिए होते थे और वहीं पर उस लोग जहाँ जो लोग रेते थे जिस उनका मिजास था जिस फितरत पर ओते तो उस फितरत के ऐसाब से उनको अल्ला हिकामात देया करता मे जैसे लोग महाँ पर इस्ततात रखते तो ने उनके लिए कानून बनाए थे लेकिन अब उसके बाद में क्या हुआ कि फिर अल्ला फिर वापिस से उस कौम के लिए फिर से उसी हकामात को दुरूस्त करके और उन्होंने बुला दिया तो फिर लेकर आता था इसको कहते थे यह चीजे हैं जो अल्ला बदल कर तो अल्ला उसको उन्होंने हटा दिया फिर अल्ला उसको वाजिय रोशन करकर लिया उन्होंने बुला दिया फिर अल्ला वापिस उसको लेकर आया लेकिन अब चुकि एक आलमगीर पेगाम अल्ला ने दे दिया पूरी काइनात के लिए पूरी कामात तक के लिए तो अभी हमारे पास म किताबों पर उसके फरिष्टों पर ये इमान शुरू से नूँ अलिए सलाम से लेकर अल्हा के रसूल सलम तो कयामत तक यही इमान रेना ये बुनियाद है हमारे शिरियत के इससे जो है वो बदलते रहें और फिर उसके बाद में अल्हा ने ये तो अल्हा ने सब को किलियर करके साफ करके वापिस मिलावट से पाक करके कौरान के अंदर हमों को फिर से दे दिया वो सारी चीजों को तो ये इसमें रख दी गई तो फिर यहां अल्हान ने आगे कहा कि माल की महबबत के वावजुद खर्च करते हैं वो दोनों की बात एक ही है अल्हा हुब भी जिसे अबुबक्त सिद्धिक रजीन अटाला से अब अल्हान ने कहा एक जंग के लिए उन्होंने कहा कि इसमें माल की जरूत है तो वो घर गए और सब लेकर आ गए तो उन्होंने पूचा घर क्या छोड़ा तो बोले अल्हा उसके रसूल को सब लिया है सारे कुछ लेकर आ गया तो अब यह जरूरी नहीं कि हर आदमी यह सही कर सके हर आदमी तो नहीं कर सकता किसी को मगाई जाये तो सारे ही कुछ लेकर आ जा तो अल्हा की रसूल से ने मना भी किया कि सारा का सारा भी नहीं दे सकते आप पीछों अलग उसके लिए रखना पड़ेगा आपको तो यह कि हर कोई नहीं कर सकता लेकिन महबत तो है लेकिन खर्च करना है तो अब उनकी महबत इती नहीं थी उनके लिए उत्ती महबत काफी थी कि अल्ला उसके रसूल को रखना उनके लिए वह मुभबत थी हर किसी के बसके बात नहीं है तो दोनों माने इसलिए गया तो अल्ला से मुभबत तो उन्होंने सब दे दिया ये माल से मुभबत के बात खर्च करें तो मुपपत है तो बचा कर रखेगा लेकिन खर्च भी करेगा तो दोनों माने इसके मुझेने और ये दोनों सीज़े और अल्ला ने फिर कहा कि यहाँ पर ये नेकी वही नेकी को ये नेकी नहीं है उसकी तफसिल में फिर ये भी है, तुम नेकी को नहीं पोच सकते हैं, जब तक कि अपनी मेभूब चिप्च खर्च ना कर दो, तब तक नेकी नहीं है, तो जिससे महबत है, उसको खर्च करना है, कोई आदमी के पास में एक पुरानी जूते पड़े थे, उसने उठा के दे द उसके पास जूते नहीं थे, पेर जल रहे थे, तो ये आपको देने थे, नहीं दिया तो गुने गार, लेकिन नेकी नहीं है वो, क्योंकि वो आपकी महबत की चीज थोड़ी है, तो आपने वेस्टेज उसको रख रही थे, कपड़े थे आपके पास में पेने ही नहीं, एस नहीं की नहीं, तो देना अच्छी बात है कि दे दे आप उसको नहीं तो फिर गुना है, इसे दर अल्ला ने एक और जगे कुरान में फरमाया, सूरे बकरा सूर नंबर 2, आयत नंबर 219 में फरमाया, कि ये सलूना का माजा युन फेकुन, कुलिल अफ, कि ये नभी आपसे पूछते हैं, या फिर इसका ये माना भी होता है, कि नभी आपसे सवाल करेंगे, दोनों माने, कि आपसे पूछते भी या सवाल करेंगे भी, तो आपसे सवाल करेते हैं, कि क्या खर्च करें, तो आप के दे जरुरस से ज़्यादा हो, सब खर्च करो, अल्ला के रहा, सारा से दो तो नेकी है जो वेस्टिच पड़ा हुआ उठा के रहा हमने देज़ा हमारे काम का नहीं है तो नहीं देना तो गुना है उसको जाया करना खराब करना पड़े पड़े लेकिन असल के है जो महभूब है उसमें से देना है तो वो देना है और फिर आके यहांपर अल्ला से भी मिलती हुए आयत है सुर्य फजर सो नंबर उननबे आयत नंबर सतरा से बीस में अल्ला नहीं आपर फरमाये कि के नहीं बलकि तुम यतियों को इकराम नहीं करते हैं अभी नहीं कि यतियों को पाल लेना उसको दे देना यतिम के घर विजवा देना मिस्किन के घर उसके बाद फिर तुमको अभी टाट पर बिठा के खिला देंगे बेड़ जाओ भी साइड के अंदर बचेगा तो देंगे तो अल्ला ने यह का कि तुम इकराम नहीं करते हैं इज़त नहीं दे रहे हैं उनको और यह भरे पेटों को इज़त दे रहे हैं तो यतीम और जो मिस्कीन हैं उनको इज़त भी देना है साथ में सिब खिलाना मक्सद नहीं है कि सिब खिला दिया उसको यह घर ले जाकर उसके डाल दिया बच गया इज़त भी देना है माल से महबबत के अंदर तुम बुरे फसे हो विरासत का माल खाना क्या ये भी हम देखते हैं आँ में कोई किसी की बेनों का फुपी का कोई देता है कोई नहीं देता खा जाते हैं वो के थे भाई शादी कर तो दीती इसकी इतना सारा खर्च कर दिया इतना धेज दे दिया देखो फिर उसके बाद में लड़के आ गई ती दो साल तक घर बेटी रही बेटे-बेटे खिलाते रहे इसको केस भी चलना तो उसमें पेसा लगाया ये सब तुम अलग चीज है वो तो दे नहीं है उसके विराच सथ को इन खो रहे तो वो भी तुम खा जाते हो माल की महपन दें पहस्ते हो Show को वो भी नहीं देते हो विराच सथ को माल समयट unbelievable तो सब का आग देना है तो नीकी में ऐस भी करापर दारों का ce मोँग बलकि वो भी है जिस से हमारा कुर्ब जिससे हमने पास सफर पर उन्हें उससे दोस्ती कर ली तो ये भी हमारा करीबी है तो इसके भी तुमको देना पड़ेगा इसको अगर कई मजबूरी फसी तो इसको भी तुमको देना है उसके अलावा फिर अलाव कि रसूल ले तो फर्माए कि करापदार कोण है करीब करीब वाले कोण है वो ले तुमारे आसपास की चालिस गरीदर वाले न्कों मी देखो कि यहां पर कोई भुका तो नहीं इनके भी हत्तों को देना पड़ेगी बहले कि यहां तक फर्माएं कि वो आदमी इमान वाला नहीं, वो आदमी इमान वाला नहीं, वो आदमी इमान वाला नहीं, जिसका पड़ो सी भुका सोजा और यह पेड़ भर कर खा जाए, यहां तक फर्माएं गाएं, तो नेकी के अंदर यह सारी चीजे उसके अंदर आती ह तो आप उसको जड़को मत यह, अल्ल्छ को सकते नापसंद अल्ल्intérieur के रसुल में से भी यहांद है कि वो चाहिए हो चरसी हो लेकिन हो सकता है कि आप उसको देख रहनी you को चरसी हो शराबी हो और जिसलिए लोगों से पेसी कटे करके नि उसके अंदर वो कड़ता हो, लेकिन हो सकता है जिस दिन आपसे मांगा, उस दिन वाकी जरूत थी, उस दिन वो भूका था, आपको तो नहीं है, आपको क्या मालूम कि उसके जाकर वो चरस पीता है, शराफ पीता है, हो सकता है कि उस दिन भूक की वज़े से मांग रहा हो, और Misskin क्या है कि Misskin यह है hart कि Misskin इसको करें मिसकीन हम किसको समझते ग्या है Misskin हम फकीर और Misskin सबको एक ही कर ले रहे Allah ने जब कि Quran में अलग-अलग फरमाए दोनों के तालूक से कई जगे पर फरमा है कि Misskin है और यह फकीर अलग अलग है तो मिस्किन वो है कि जिसकी जिन्दगी ठेर गई हो, घर में सब कुछ है, घर में सब चीज़े उसके पास है, कि घर में उसके पर रहने के लिए है, खाने के लिए है, घर में चीज़े भी है, जिसकी जिन्दगी ठेर गई है, बड़ नहीं पारा मास है, फस गया हुआ पर, उ तो उसके अंदर जमूद आ गया हूँ, तो अब तुम उसकी मदद करो, ताकि इससे वो निकले, तब फिर वो अल्ला की तरफ आई, नहीं तो 24 गंटे तो वो जवर्यत के अंदर लगा हूँ, बीवी के, बच्चों के, घर के, मेंटेनेस के अंदर, फिर हम उसके के, नमाज को क्यों नहीं आ रहा, तो कहां से आऊं मैं, मैं तो दिन में तो 8 गंटे फेक्टरी पर जा रहा हूँ, फिर शाम को जाके मैं दूसरी की दुकार पर वहाँ पर बेढ़ता हूँ, फिर रात को मैं जोकी दारी कर रहा हूँ, तीन-तीन तो काम कार रहा हूँ, मैं पर टाइम काय करना पड़ेगा सिब बुलाएं उसको आजा उसके पर काँ टाइम है मजदूर है थका मांदा हो गया उसके रहो इशा के नमाज पड़ो कैसे करें तो उसके लिए भी आप दो उनकी भी मदद करो मिस्कीनों के मदद करो तो यह मिस्कीन है और इसी तरह जो है यतीम तो यतीम अब यतीम सिर्फ गोई नहीं कि जिसका बाप मर गया हो हम यतीम उसको कहते हैं वो यतीम है कि उसके पर कोई सहरा ना बचा यतीम उसको कहा जाता है जिसके पास कोई सहरा ना बे सहरा अब एक आदमी बुड़ा हो 80 साल गा लेकिन उसके समाज में कोई नहीं ना को रिष्ते बताईए उनको तुम किसे ख्याल रखना है और फिर उसके बाद में ये सब कर लिया ये सारी नेकी है ये सारी नेकी है फिर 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 नमाच ये सब करने के बाद अब तुम सलाथ काइम करो यहां है सलाथ और हम स्टार्डिंग सलाथ से कर रहे हैं इसलिए जहां पर फर्माए बहुत बड़ी आया था यह कि अभी यह सलात है इसके सब के बाद में फिर सलात कायम करो तो फिर यह सलात है और फिर उसमें कर रहे हो लेकिन तुमने यह सब नहीं देखा है माउन में फर्माया किया रायत अल्लजी उकजब बिद्दीन फजालेक ल जी अदूल यतिम बला युहुदू आला तामिल मिस्किन यह लोग प्रोben नुमाज पढ़ रहे है लेकिन यतिम का हक नहीं दे रहार ये तकिन धक्यक भाया रहे है रोड़ पर और उनके लिए कोई निजाम नहीं कर रहे है तो यह निक्कावा प्र नमाज है, बिद्द लिखावी के नमाज है, फिर लिखावी के नमाज हो फिर अलाने पर फिर यह आ यहागष बारी धिर्यार हो लेकिन उसके अलावा यह सारी चीजे क्या करना, यह तो फर्ज है।ह देना ही देना यह नहीं है फिर गुन्हार। लेकिन नेकी के लिए यह सारी चीजे आदेगी खारच करना पड़ेगा। और निकी देखें निकी मेने आपको यह वाकिया कई बार पेले भी सुनाया कि अल्लागी रसुल्ण ने फर्माया है इसा ही बुखारी के अंदर आता है मुस् самой मुस्लिम के अंदर एक तीन सक्स उऩी गार में फस गए या रहे थे बार GPU is फत्तर आते हैं ओशे का ason can ना नमाज का लगा है ना जगात का लगा है? यह वाला जो फर्जी किया गए वो लगा ही नियू उसने यह नेकी में गिना ही नहीं नहीं उन्हें नेकी तो फिर उनने का कि देखो मैंने उस वरत को छोड़ दिया था अल्ला की दर की वज़े से कि मेरी नेकी है तो उसके वसीले से थोड़ा फत्तर अड़िया। दूसरे ने था कि देखो मैं आल देन के में इसके खिदमत करता था। और उनको खिलाए बगिर में तो पूरा तफसीली वाक्या बड़ी हदीस है। फिर वो तो फिर थोड़ा फत्तर अड़िया। पिर तीसरे ने कहा। उसने भी फिर ये बताया कि देखो मैंने एक के मज़़ूरी मेरे पास रे गई थी और मैंने उसके लिए भेड़ पाली। औ आया और मैंने उससे कहा कि तेरी है ये सारी के सारी चीज तो वो सब में ले गया city और मैंने उसको रोका भी नहीं से तिर ₹रजा के विए तो ये सब क्या किया तहुं हूँ ने का वसिल लगा है था। उन्हों नेकी का वसिला लगा है इसमें नमाण रोजा, लगा, फज ल है थेरी लिए रोजे रखे रहें सब रखते रखते आ है उम्मते यह था बिल चल रहा था देखो उस जो है हमाल का मैंने माल उठा दिया था देखो उसको दूप में बेचारा जा रहा था बिमार था तो मैंने उसको आटों में बिठा के उसके अस्पताल पहुचा दिया था ये नेकी तो ये होगी खालिस की थी अल्ला तेरे लिए में तो उसको जानता भी नहीं था तो फिर वो हमारे मुसीबत में कामाई यह नहीं तो फिर नहीं हमारे पास में तो भी सोच की ज़रोत है कि इसी नेगी है के नहीं वो नेगी को जमा करें तो यह फिर होगी तो मुसीबत में फिर हम उसका वसिला लगा सकते हैं पूर पूरा करो, आधे से हिरे, यह झाला आधे वादे, यह खात собствен enough, पुररू करो-चैहां मंसलमान के वादे वादे के हिल वादे करेक 26 वादे, कि वुंसलमान के वुररमा। एक मुसलमान अगर गवाई देता, तो लोग उसकी बात को सारगेर मुसलिम भी मानते थे, उल्युक्त ओर भूह हो लिए अब बाद भी कर रहे हो अगर फिर कुछे बाद जिसको तफसील ये पूरी बता दिये अल्ला ने नेकी क्या क्या है अगर उसके बाद भी सुचाए नहीं नेकी तो यही है और हमारी यही है दूसरी चीज़ बता तो समझ भी नहीं आती है उनको बोले नहीं पास ताइम की नमाज होगे रोजा होगे इससे आगे बात मत करो ये कुछ सी बाते कर रहे हैं ये तो ये सब ये ही है जो कुछ है सब ये ये नमाज हो रोजा है बस ये कर लो बहुत है अला कि उसके लिए भी इंतिजाम नहीं है उसके लिए भी एक नजम कायम होना चाहिए तो नजम भी नहीं है तो ये है कि पहले हम उसको समझ रहे हैं तो अगर व मुमिनीं कि अगर तुम्हें इमान वाले हो तुम्हारा दावा है कि हम इमान वाले है रुबाकी तुम कहे रहे हो कि सच्चे हो अपने दावा के अंदर के इमान वाले है तो जमीन में तुम ही गालिब रहोगे ये रिजल्ट होगा तुम्हारे इमान का तो कि जमीन में हमी गालिव है या कहीं पड़ पूरी दुनिया में गालिव है तो फिर इसला किसकी करने की ज़रूँ थे नमाज तो सब पढ़ रहे हैं अरब के अंदर पूरी नमाज थे पढ़ रहे हैं बलके मार के पढ़ाई जाती है वहाँ पढ़ तो ले जाए जाता है भी केसे खाड़ा है चलो नमाज पड़ो तो सब पढ़ा रहे नमाज सब हो रही यह नमाज लेकिन क्या हुआ अब उसके बात के हम कायम हो गए है तो हमको फिर सोचने की जरूत है कि यह इमान मुकमल नहीं हो रहा है सिर्फ नमाज पढ़ने से रोजे रखन अगर तुम से भी मान इसको समझ रहे हो और फिर फिर अल्ला नहीं यहाँ पर एक पर जगे फरमाए सूरे रूम सो नमबर 30 आयत नमबर 47 में लाने फरमाए कि कि मुमिन की मदद करना मुझे पर अल्ला कह रहा है कि मुझे पर हक है लाजी में मदद करूँगा उसकी लेकिन क्योंकि अगर वो मदद वो अपने वादे को पूरा करता है वादे से फिरता नहीं मदद करेगा लेकिन शर्त लगाई यह उसने कि तब मदद करूँगा तो फ इमान को चेक करो जिसको मैं इमान समझ रहे हूँ वो इमान मुकमल है कि नहीं इसके वज़े से हो रहा है फिर तो नहीं हो रहा है वो फिर ला का बादा तो सच्चा है और उससे बड़ा वादे का वफा करने वाला कौन हो सकता है और अल्ला ने उसको भी वादे किया कुरान के अंदर सूरे तुबा के आयत 111 में फर्माए कि वमन ओफा भी अदेही मिन अल्ला अल्ला से वादे का वफा करने वाला होर कौन हो सकता उससे बड़ा दुनिया के अंदर पुरी काइनात के अंदर कई पर भी नहीं जो उससे ज़्यादा वादे को वफा करने वाला हो वादे की वफा धरी करता हो तो उसका वादा सच्चा है लेकिन यह कि हम वादा नहीं नहीं भाते इसलिए मुसीवत में फुद पढ़े हूँ इतो इंतिनों आया तो हम टेस्ट करें तो फिर आगे Allah ने या फरमाई कि आखरी में इसमें कि तो वो सक्ती और तंगदस्ती के अंदर मुसीबत और बिमारी के अंदर और फिर वो जंक ये जब हालात हो जाएं तो फिर वो सबर करते हैं इसके उपधार उसमें नहीं क्या मुसीबद आ गई सब कुछ करने के बाद है। यह भी कल लिए तो उमने शाराफित अला ने वहां फर्मा दिया कि इसा नहीं हो। कि जिए देखो तुमने टेस्ट बड़े सब कलिया, सब बता दिया, तुमने निजाम कायम कर दिया, अब उसके बाद भी आ गई, तब फिर मा क्या करना है, सबर करना है, सबर यानि कि जम जाना उस चीजों के उपर, कि हमने जो बताया, अल्ला ने हमने किया, तो या आजमा इ लेड़ जाओ, वो नहीं सबर, सबर यानि कि फिर बढ़ते चले जाना, उसके ओपर जम जाना, तो वो है, तो उसके बाद तक सबर करते हैं, यही फिर लोग सच्चे हैं, और यही लोग परेज़गा है, यह सब होने के बाद में करते हैं, तो यह नेकी है, तो नेकी क्या है तो ये तमाम तफसिलात अल्ला ने इसके अंदर बताई और चंद चीजे में इसके तालुक से रखिया आकर मैं अल्ला से दूआ है कि जो कुछ कहा और सुना गया असपर अमल करने की तोफिक अदा परमाएं अल्ला जब तो इन्तर रखे मैं इसलाम पर जिन्दर रखे अल्ला जब मौत दे सालम मौत दे अल्ला हमसे लाजयो खिर्वार्वा धौएं